हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कई बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में। एक एक करके सारी अपडेट हम कवर करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक कर दें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी online Adda for study YouTube channel के माध्यम से मिलती रहे। हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश में बाढ़ के कारण सरकारी स्कूलों को बंद करने के बारे में। उत्तर प्रदेश के अंदर जैसा कि आप जानते हैं कि स्कूलों को लेकर बहुत सारी समस्याएं देखने के लिए मिलती हैं। कभी ज़्यादा सर्दी पड़ जाए तो स्कूल बंद करने पड़ते हैं, कभी ज़्यादा गर्मी पड़ जाए तो स्कूल बंद करने पड़ते हैं, तो कभी ज़्यादा बारिश हो जाए तो यहाँ पे बंद करने पड़ते हैं, और उसके बाद बाढ़ आ जाए तो फिर तो स्कूल बंद करने ही पड़ेंगे, है ना। इसके बाद भी अगर बात की जाए कुछ और समस्याएं हो जाती हैं जिसके कारण कभी स्कूलों को बंद कर दिया जाता है, कभी चुनाव तो कभी इससे संबंधित और भी बहुत सारी अलग-अलग चीज़ें, जैसे कि चलो कोविड के बारे में तो क्या ही कहें, वो तो एक समय आया था, उसको लेकर बार-बार ना आए तो बेहतर होगा। लेकिन इसी के साथ अगर बात कर ली जाए स्कूलों के बंद करने के बारे में, तो एक नया आदेश जारी कर दिया गया है जिसमें बताया गया है कि बाढ़ के कारण सरकारी स्कूल बंद कर दिए गए हैं, जिससे संबंधित जानकारी यहाँ पे भी आपको देखने के लिए मिल जाएगी। 22 और विद्यालयों में शिक्षण कार्य बंद कर दिया गया है। बाढ़ के कारण कहर बढ़ने के कारण परिषदीय विद्यालयों के शिक्षण कार्य पर कहीं ना कहीं जो असर है वो पड़ रहा है। बाढ़ का पानी विद्यालय पहुंचने और विद्यालय तक जाने वाले मार्ग में क्षतिग्रस्त हो जाने से बिलग्राम और बावन ब्लॉक के 22 और विद्यालय बंद कर दिया गया है। बीईओ मुख्यालय आर के द्विवेदी ने बताया कि विकास खंड बिलग्राम के सात और बावन ब्लॉक के पंद्रह स्कूलों में शनिवार को बंद कर दिया गया। इसमें तकरीबन तिरासी विद्यालयों को बाढ़ के कारण बंद किया जा चुका है। तो ऐसे में अब ये बाढ़ की समस्या से कहीं ना कहीं निजात पाना होगा। एक तरफ अभी भी बारिश का इंतज़ार किया जा रहा है, वहीं थोड़ी सी बारिश पड़ जाने के बाद ही यहाँ पे जो कहीं ना कहीं बाढ़ है वो आ गई है। अब बात कर लेते हैं एक और बड़ी अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है आठ करोड़ नई नौकरियों के बारे में। प्रधानमंत्री मोदी के माध्यम से एक बयान दिया गया है। यूँ तो बीजेपी गवर्नमेंट ने पहले भी कई बार ऐसी अनाउंसमेंट की थी कि हम हर साल दो करोड़ से ज़्यादा नौकरियाँ देंगे, और इस बात के झांसे में आकर बहुत सारे अभ्यर्थियों को लगा कि अब तो हमारी नौकरी मिलने जा रही है, लेकिन दो करोड़ नौकरियां तो दूर की बात है, जिनको नौकरियां मिली उनसे भी कई वापस ले ली गई। कई नौकरियां तो ऐसे वापस ली गई कि पचास साल की जो अनिवार्य सेवानिवृत्ति है वो लगा दी गई, चार साल का अग्निवीर कह कर के चार साल के बाद उनसे नौकरी वापस ले ली। तो इसके अलावा और भी बहुत सारी बातें। लेकिन मुद्दे की बात एक ये भी है कि अयोध्या के बाद में बद्री बद्रीनाथ के अंदर बीजेपी की उम्मीदों को झटका लगा है। हिमाचल में सुक्खू मजबूत, तीन में से दो सीटों पर दिलाई जीत। सात राज्यों में तेरह विधानसभा चुनाव देखने के लिए मिले थे, जिसमें उपचुनाव में भाजपा के नेतृत्व वाले एनडीए को लगा झटका।
केंद्र में सत्तारूढ़ गठबंधन के तेरह में से सिर्फ दो सीटों पर ही जीत मिली है। भाजपा को बद्रीनाथ विधानसभा सीट पर भी जीत की उम्मीद थी, लेकिन हार का सामना करना पड़ा। विपक्षी इंडिया ब्लॉक मजबूत होकर उभरा है और हिमाचल में कांग्रेस के सीएम सुखविंदर सुक्खू की कहीं ना कहीं जो स्थिति मजबूत हुई है, जहां पार्टी को तीन में से दो सीटों पर जीत मिली है, जिनमें से एक सीट पर उनकी पत्नी को विजय मिली है। फिलहाल मुद्दे की बात यह है कि जो विधानसभा के उपचुनाव हुए थे, इसमें क्या हुआ कि तकरीबन तेरह सीटों के लिए चुनाव हुए थे। तेरह में से नौ पर तो बीजेपी ने लड़ा था, दो पर उनके गठबंधन एनडीए के जो गठबंधन आपने सुना होगा ना, तो उनकी दो सीटें थी। टोटल तेरह में से अगर बात की जाए तो यहाँ पे नौ सीट तो बीजेपी हार गई है, दो सीट जो एनडीए गठबंधन है वो हार गया है, तो कुल मिलाकर के ग्यारह सीटें हार गए हैं। दो सीटों पर ही बीजेपी को जीत मिली है और ये कुछ बड़ी-बड़ी सीटें हैं जहां पर कहीं ना कहीं बीजेपी अपना वर्चस्व जमाना चाहती थी, जैसे कि अयोध्या और बद्रीनाथ, इन दोनों के अंदर बीजेपी को बड़ी हार मिली है। लेकिन आपको लगेगा कि हम तो बात कर रहे थे आठ करोड़ नौकरियों के बारे में, सीधे इस वाली अपडेट पे क्यों चले गए? क्योंकि ये दोनों अपडेट आपस में महत्वपूर्ण है। क्योंकि आप जानते हैं कि एक तरफ सरकार नौकरियों को लेकर बात कर रही है, दूसरी तरफ सीटें हार रही है, है ना। या तो ये होता कि वो नौकरियों को लेकर बात भी नहीं कर रहे होते और सीट भी नहीं हार रहे होते, या ये होता कि वो बात कर रहे होते और सीट भी जीत रहे होते। लेकिन यहाँ दोनों चीज़ें अलग-अलग हो रही हैं। इससे पता चल रहा है कि कुछ तो गड़बड़ है, या तो नौकरियों की गड़बड़ है या जो सीट हार रहे हैं उसमें कहीं ना कहीं गड़बड़ है। अब बात कर लेते हैं सीधे नौकरियों के मुद्दे को लेकर। नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री के माध्यम से एक बड़ा कहने की दावा किया गया। उनका कहना ये है कि रिजर्व बैंक के बैंक के आंकड़ों ने फर्जी खबरें फैलाने वाले चुप कराया। पिछले चार साल में आठ करोड़ नई नौकरियां मिली हैं, ऐसा कहना है प्रधानमंत्री मोदी का। प्रधानमंत्री मोदी की जो फोटो का इस्तेमाल किया गया वो कहीं और की है, और जहाँ की वो फोटो है वहाँ से तो हम पहले से ही दुखी हैं। आपने देखा होगा पिछले अगर बात की जाए सदियों से ऐसा लग रहा है कि इनका कार्यक्रम चल रहा है और ख़त्म नहीं हो पा रहा है, और हमें शगुन के तौर पे जियो में रिचार्ज करवा करवा के कर, करवा करवा के इनको पैसे देने पड़ रहे हैं, है ना। और ऐसे में वहाँ पे जाकर के प्रधानमंत्री मोदी की उस फोटो का इस्तेमाल करके ये कहना ये और भी ज़्यादा खतरनाक है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार को कहा कि भारतीय रिजर्व बैंक की एक रिपोर्ट के अनुसार पिछले तीन से चार सालों में देश में तकरीबन आठ करोड़ नई नौकरियां उपलब्ध हुई हैं। प्रधानमंत्री मुंबई गोरेगांव उपनगर क्षेत्र के सड़क, रेलवे और इसके अलावा बंदरगाह क्षेत्रों में उनतीस हज़ार करोड़ की परियोजनाओं की शुरुआत की और उनसे संबंधित जो आधारशिलाएं वो रखी गई। लेकिन मुद्दे की और महत्वपूर्ण बात इतनी सी है कि प्रधानमंत्री मोदी के माध्यम से जो अनाउंसमेंट की गई थी कि भाई हर साल दो करोड़ नौकरियां देंगे, अगर चार सालों में आठ करोड़ नौकरियाँ मिली हैं तो ये अभ्यर्थी कौन है जो अपनी मांगों को लेकर, भर्तियों को लेकर धरना देते हैं? अब मैं बात पहले यूपी से कर लेता हूँ, है ना। यूपी के अंदर लाखों की संख्या में बीएड और बीटीसी करने वाले अभ्यर्थी हैं जो पिछले छः सात सालों से भर्तियों का इंतजार कर रहे हैं। एक तरफ सरकार कह रही है कि हमने तीन से चार सालों के अंदर इतनी नौकरियां दे दी, तो क्या कोई ऐसा अभ्यर्थी है जो वीडियो देख रहा है उनको आठ करोड़ नौकरियों में से एक नौकरी मिली हो? तो अवश्य बता देना, क्योंकि ये तो संभव नहीं है कि इतने अभ्यर्थी अगर वीडियो देखें तो उसमें से एक को भी आठ करोड़ में से नौकरी ना मिली हो। अब या तो अभ्यर्थी झूठ बोलते हैं कि हम बेरोजगार हैं, या सरकार सच बोल रही है कि वो उन्होंने आठ आठ करोड़ नौकरियां दी हैं। अब कौन सच्चा कौन झूठा ये तो आप ही बता सकते हैं, लेकिन जो अनाउंसमेंट की गई है वो निश्चित तौर पर अभ्यर्थियों को गोल गोल घुमाने जैसी है। चलिए अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं कुछ और अपडेट के बारे में जो काफ़ी महत्वपूर्ण भी हैं और अच्छी भी हैं। हाल ही में आपने देखा होगा कि शिक्षकों को इसके अलावा बच्चों को लेकर काफ़ी समस्या हुई। यहाँ पे एक मामला ऐसा भी है कि जहाँ पे छः साल से स्कूल में नहीं आ रही हैं शिक्षक, उनके घर पर जाता है उपस्थिति का रजिस्टर। 112 वर्ष पुराने डॉक्टर घोष मॉडर्न कॉलेज में बच्चे कम, गाय और बकरियों का जमावड़ा है। तो यहाँ पर ना तो बच्चे आते हैं और बच्चे अगर आते भी हैं तो बहुत कम आते हैं। इसी वजह से शहर की घनी आबादी के बीच कटघर मोहल्ले में 1912 से चल रहे एडेड विद्यालय doctor Ghosh modern college school, नाम देखो कितना अच्छा है। यहाँ पर प्राइमरी सेक्शन में तैनात शिक्षिका रिजवान बेगम छः साल से विद्यालय नहीं आई है। उल्टा विद्यालय का रजिस्टर उनके घर जाता है, क्योंकि ऐसे में विद्यालय कमेटी के पूर्व चेयरमैन बेटी अंग्रेजी शिक्षिका जेनिफर रॉलिंस ने भी नहीं आती हैं। महीने में एक बार वह हाजिरी लगाने आती हैं और खेल शिक्षक अमित जो हैं उनके माध्यम से भी यहाँ पे बहुत सारी जानकारी दी है। लेकिन मुद्दे की बात यह है कि बच्चे नहीं आए। दिन भर यहाँ पे कोई सुअर आता रहता है तो कभी गाय आ जाती है तो कभी बकरी आ जाती है, लेकिन अब बच्चे नहीं आएंगे तो शिक्षक आकर के क्या करेंगे, ये भी एक बड़ा सवाल है। वहीं दूसरी तरफ उत्तर प्रदेश के प्राथमिक विद्यालयों में आपने देखा होगा हाल ही में ऑनलाइन अटेंडेंस को लेकर विरोध किया गया था। अब ऑनलाइन अटेंडेंस प्राइमरी से उठ कर के माध्यमिक में भी जा रही है। ऐसा नहीं है कि प्राइमरी से वापस ले ली गई है, प्राइमरी में तो लागू रहेगी रहेगी। अब माध्यमिक विद्यालय जहाँ पे एल टी ग्रेड होते हैं उनको राजकीय माध्यमिक कहा जाता है और जो अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालय होते हैं उनको टी जी टी पी जी टी कहा जाता है। अब प्राथमिक के हट के साथ साथ ये एल टी ग्रेड विद्यालय में भी होगी और इसके साथ ही साथ टी जी टी पी जी टी में भी जल्द लागू होगी, क्योंकि ऑनलाइन अटेंडेंस के किसी एक विभाग के अंदर या एक स्कूल में लागू होनी नहीं चाहिए, ये सभी में होनी चाहिए। बहुत ही महत्वपूर्ण है। इससे क्या होता है कि लोगों में समय से पहुंचने और समय से जाने की जो कहने की आदत है वो बढ़ेगी और हमारे देश में कुछ भी काम समय से वैसे भी नहीं होता है। Thank you for watching this video.